हेलो दोस्तों, मैं नाजिम हुसैन आज फिर आपके लिए लेकर आया हूँ एक और नया वीडियो। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको एमएस वर्ड से पीडीएफ फाइल कैसे बनाएंगे ये आपको बताने वाला हूँ। इसके लिए मैंने PDF ये वर्ड ओपन कर लिया, एक नया डॉक्यूमेंट ले लूँगा, यहाँ से ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट ले लूँगा। ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट मैंने ले लिया। अब मुझे यहाँ पे जो भी मैटर लिखना है, जो भी डॉक्यूमेंट तैयार करना है वो तैयार कर लूँगा। जैसे कि मैंने यहाँ कोई मैटर है जो पेस्ट कर देता हूँ मैं, ये देखिए मैंने ये कोई मैटर पेस्ट कर दिया है, यानी जो मुझे लिखना था ये मेरा मैटर आ गया है। अब मैं इसको इसकी पीडीएफ बनाने के लिए क्या करूँगा, ये जो तीन पॉइंट है राइट साइड में टॉप की तरफ, ये तीन तीन पॉइंट पे ये देखिए मैंने क्लिक किया, यहाँ पे प्रिंट ऑप्शन है। जब मैं यहाँ प्रिंट ऑप्शन पे जाऊँगा तो यहाँ से यदि मेरा मोबाइल प्रिंटर से कनेक्ट होगा तो प्रिंट का यहाँ पे प्रिंटर शो हो जाएगा, और प्रिंटर कनेक्ट नहीं होगा तो यहाँ सेव एज पीडीएफ, ये देखिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, आप चाहें तो यहाँ पे प्रिंटर भी शो हो जाएंगे, और यदि आपको पीडीएफ के रूप में सेव करनी है तो यहाँ सेव एज पीडीएफ पे क्लिक कर दें। यहाँ सेव एज पीडीएफ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पीडीएफ ये जो येलो आइकन बना हुआ है ये राइट साइड में, ये टॉप के ऊपर, ये देखिए ये मैंने येलो आइकन पर येलो आइकन पर आप इसको पीडीएफ पे सेव कर दें। अब आपको जहाँ पे भी अपने फ़ोन के जि, जिस भी लोकेशन में, इंटरनल में, एक्सटर्नल में, जहाँ पे आपको सेव करना है वहाँ पे सेव कर ले। जैसे कि मैंने ये यहाँ पे इस फोल्डर में सेव कर लेता हूँ, जैसे कि व्हाट्सअप में के इसमें मैं सेव कर लेता हूँ। यहाँ डॉक्यूमेंट को मैं नाम दे देता हूँ कुछ भी। ये देखिए मैंने ये डॉक्यूमेंट को यहाँ पे इस पीडीएफ को नाम दे देता हूँ मैं जयपुर। ये देखिए ये जयपुर नाम दे दिया और मैंने कर दिया इसको सेव। तो ये मेरी पीडीएफ तैयार हो गई है। अब ये देखिए मैं आप इसको मिनिमाइज़ करके मेरी पीडीएफ दिखाता हूँ। यहाँ ऐप्स में जाता हूँ और ये my file open की मैंने। My file में मैंने यहाँ पे डॉक्यूमेंट, ये डॉक्यूमेंट में ये देखिए ये ऊपर जो हमने पीडीएफ तैयार की ये जयपुर पीडीएफ ये आ गई है। और ये देखिए दोस्तों, तो इतनी बहुत ही आसानी के साथ हम एमएस वर्ड से पीडीएफ तैयार कर सकते हैं हमारे मोबाइल के थ्रू। तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। आगे भी मैं आपके लिए और वीडियो लेके आता रहूँगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।